हेलो दोस्तों आप लोग सुलगत करते हैं फिर से अपने चैनल देशी डिटेल साहली के एक और न्यू फाइनियंसल वीडियो हैं आज की वीडियो में लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप 25 लाग तक का होम लोन लेने जा रहे हैं वो भी SBI बैंक्स पे अगर आप लेने जा रहे हैं अगर SBI बैंक्स से होम लोन 25 लाग का तो आपको ब्याज लगेगा जीरो यह कैसे होगा इस वीडियो में लोग बात करने वाला पूरा डिटेल से क्योंकि यह जो यह एमाउंट है 25 लाग का मैं क्यों ले रहा हूं क्योंकि एक सस्क्राइबर है उ आज वीडियो बनाने वाला हूं आपको यह कोई question हुआ करें तो मुझे comment कर दिया करो and the end telegram में मुझे follow कर लों वहां पर आप लोगो जो भी questions करने हो तो पूछ सकते हो वहां पर टेलिक्राम पर आप लोगो हर एक चीज पूछने के लिए मैं रखा है क्योंकि भाई लोग क बहुत सारे कमेंट में बड़े-बड़े कोश्चन करते हैं, तो इस वज़ेश मैंने टेली गरम का चैनल दिंक में दे दिया है, तो पूरी कैलकुलेशन वाली वीडियो होने वाली 25 लाग पर आपको 0 ब्याज लगेगा, और फायदा आप लोगो एक गुना जादा ही होगा, तो वीडियो लास तक गोच करिएगा, एक भी परसन इसकिप ना करिएगा, हाट जोट करके आप लोगो उससे नहीं बेना रहे, क्योंकि यार आप लोग फिर कहते हो कि भाई मुझे कुछ समझ में नहीं आया, तो प्लीज आर इसकिप ना करना, क्योंकि कैलकुलेशन वाली वीडियो में आप लोग अगर थोड़ा सा भी स्किप कर देतो, एक परसन के लिए भी स्किप कर देतो ना, तो पूरी बर्बाद, पैसा बर्बाद, ठीक है, तो अब चलतो हम लोग चलते हैं, पहले SBI Bank के ओफिसल पेज पर, तो अभी देखो देख लेते हैं कि क्या rate of interest चल आप यहां पर हम लोग यह देख लेते हैं, कि अगर भाईक दोको, हम लोग अपने EMI calculator पर आ गए हैं, तो इस EMI calculator की link मैं simple आपको description box में दे दूँगा, यहां पर आने के बाद आप लोग हर एक loan की planning कर सकते हो, जैसे अभी मैं करके आपको बताऊंगा, तो दोको जब आप 25 लाग का loan लेने जा रहे होते हो, तो पहले आपको पता होना चाहिए, कि आपकी income कितनी है, तो यहां पर income जानने के लिए हम लोग ने यहां पर HDFC bank का calculator, eligibility calculator यूज किया है, इसका यूज करके हम लोग पता लगा सकते हैं, कि हम लोग को कितनी income पर कितना loan मिल सकता है, ठीक है, तो यहां पर, अब इस income पर हमने डाला कि मिरी 55,000 रुपए, मतलब कि मैंने देखा कि भाई को 25,000 लाग तक का loan चाहिए था, तो उन्होंने मुझे अपनी income reveal कर दी थी, टेली ग्राम चैनल पर, मुझे personally उन्होंने मुझे सब कुछ detail से बताया, तो देखो, उनकी salary यार साट 70,000 रुपए मैं आपको भी बता देता हूँ, तो देखो, मैंने 55,000 रुपए कि salary पर आगर आपकी होगी, और आगर आप 8.6, अब देखो, rate of interest SBI बाएंगा किता चला, 8.75%, ठीक है, तो हम यहां पर rate of interest थोड़ा बढ़ा देते हैं, तो हम rate of interest भाई कर देते हैं, हमें क्या credit history, पता नहीं लोगों की कैसी हो, अगर आपको अपना civil score नहीं पता है, तो civil score जाकर के description box में link है, वहां से जाकर के check कर लो कि civil score आपका कितना है, उसके भिहाब पर अपना rate of interest डालिएगा, ऐसे अंदाजे में कोई rate of interest मत डालिएगा, ठीक है, तो ऐसे मैं यहां पर एक random ले दिख रहा है, तो यही 8.75% आपको rate of interest लेगेगा, अगर आपका civil score बेकार है, तो यार आप लोग क्या कहते हैं, थोड़ा rate of interest देना पड़ेगा, तो अब हम लोगों को पता चल गया है, कि अगर भाई की जो सहली हो 60-70,000 उपाई है, ठीक है, तो अगर वो 55,000, मैं यहां प अगर पता चल गया, अगर हम 15 सालों के लिए हम ले रहे हैं, वो भी 15 सालों के लिए कर के देख रहे हैं, ठीक है, तो हमें पता चल गया कि अगर हमाई income, पच्छ गया, तो अगर हम साल बढा देगा, तो अगर आपका लोगों बढ़े दो उसकी प्रॉब्लम नहीं होती, त आपको कितने कम सालों में आपको सेट करके रखना होता है कि कितने कम सालों में ज्यादा loan प्रोवाइड हो जाए ठीक है तो अब ये चीज़ हमको पता चल गए कि अगर आपकी मेरी भाई की 55,000 उपए से अगर salary जादा है मतलब कि 50,000 के उपर उनकी salary है तो आसानी से उनको 25 ल कि EMI calculator पर यहां पर हमने amount डाल दिया 25 लाग का ठीक है यहां पर आप लोग देख सकते हैं फिला पर automatic आप लोग भी यहां पर slider का यूज करके नहीं तो otherwise अपने मन से आप लोग सिलक करके 25 लाग तक का amount डाल दे रहे अब हमने यहां पर जो SBI bank का rate of interest चल ला है तो 8.75% अब भाई का सिबिल स्कोर के according उनको जो rate of interest लग रहा है वो 9% लग रहा है अब हमने जो लोग लिया HDFC bank में rate of interest डाला हम लोग ने जब salary confirm करनी थी तब भी हम लोग ने जाड़ा डाला क्योंकि आर उपर नीचे होई जाता है कोभी नगवी तो हम लोग थोड़ा बचके चलते तो हम लोग 9% का rate of interest डाला अब लोग ले रहा है हम लोग मालो अगर हम 25,25,25 लोग ले रहा है मालो ठीक है अब हम 25,25 लोग ले रहा है जो पहला तरीका होता है अगर आप 25,25 लोग ले रहा है तो आप लोग देख सकते हैं कि आपकी जो total आपको ब्याज लगेगा वो 37,00,000 मतलब कि पूरा जो ये 9% है ये आपको हर साल लगता जात है तो उस तरीके अगर आपको 25 सालों में जो total ब्याज लगेगा वो लगेगे जाकर कि 37,93,970 रुपए जो आपके किस्त तो काफी कम जा रही है देखो 20,980 रुपए देखो किस्त कम जा रही है लेकिन total ब्याज मतलब कि आपने जितना loan amount लिया 25 लग का loan लिया उस पे आप आपको ब्याज जादा देना पढ़ रहा है देखो सकते हो यह percentage वाले graph में देख लो यह total ब्याज है आपने principal amount 49% लग रहा है 49% जो आपका 25 लाग amount है यह principal amount है तो यहाँ पे हमने home loan amount अगर SBI बैंसे 25 लाग का लिया तो उस पे हमको ब्याज कितना जादा देना पढ़ रहा ह 60% मतलब की 25 लाग के amount से जादा 5-7-12 लाग रुपए जादा लग रहा है यह काफी जादा amount है तो अब यही 25 लाग का loan हम लोग 25 सालों के लिए ना ले करके हम लोग यार इसको पहले देख सकतो 20 सालों के लिए करेंगे तो कितना जल्दी 37 लाग रुपए लग रहा था अब 28 लाग रुपए सीधे 10 लाग का अंतर आ गया अगर हमने 5 साल कम किया लेकिन अभी भी हम लोग का total यह जो total ब्याज लग रहा है वो हम लोग के principal amount से जादा है अभी यह जो orange वाला area है देख सकतो 30% हुआ है और जो हम लोग का principal amount है वो 46% हुआ है ठीक है अब इस amount को हम लोग 20 साल के लिए ना करके हम सीधे 15 साल को लिए कर दे रहे हैं तो देख सकते हो भाई की जो सैलली है वो 60-70 रुपए है तो आसानी से वो लोग अगर हम वो 15 सालों के लिए करते हैं तो उनको 20 लाग रुपए 64,200 रुपए आप लोग को देना पड़ेगा तो अब देख सकते है कि ब्याज हम लोग का कम हो गया अब हम और कम कर देने 10 सालों जब आपके पास पैसा जाधा हो और आपको कुछ भी दिक्कत ना हो तो आप लोग एक तरीका लगा सकते हो अगर आप 55-70,000 रुपए की अगर आपकी सैलली है तब ही आपको तो इतना अमांट मिलेगा तो आप कोई प्रॉबलम नहीं होता है और आपको देखो भी आपका काफी मिलेगा जब है तो थोड़ा कम खाऊ लेकिन अपने जो अमने लोग लिया उसको जल्दी बे करदो जल्दी पे हो जाता हुती argument जो इतना mind का भरा होता है माइड में जाल में रात में नीद नहीं आती है जब एक किस्ते जा रही होती है तो दिक्कत काफी सारी होती है तो 20-25 जार में आप लोग कर चल जाएको कोई प्रॉबलम नहीं होगी ठीक है तो 10 सार के लिए आप लोग यह कर सकते हैं अब यहां पर हम लोग क्या कर सकते हैं 25 लाग का लौन अ अब बिस अपंदा सालों के लिए कर देखने हो तो यहाँ पको का काफी तरीका और लगा सकते हैं जैसे जतने साल आपका लोन चलने माला उतने साल आप लोग चलने माला 2000 की ऐसी SIP कर रहे हैं जिसमें आपको थोड़ा ज्यादा rate of interest देखने हो मिल जाए तो आप जिस bank का दोखो जिस bank से loan लिया उसी bank की SIP करवा लो अगर SDFC bank से loan ले रहे हैं तो SDFC bank की SIP करवा लो अब SBI का हम लोगने SBI से जैसे भाई ने loan लिया तो SBI से हम लोग क्या कहते हैं उनकी mutual funds की SIP कलवार ले रहे हैं तो यहां पर आपको दुख़़ एवरेज एक minimum SIP का option आता है कि minimum SIP यहां पर 500 से start होती है तो हम लोग minimum SIP यहां पर 5000 की set करें दे रहे हैं तो हमने यहां पर minimum SIP 5000 की set कर दे रहे हैं बाई 5000 set हो जा तो यहां पर हम लोगने minimum SIP 5000 की एक second क्यों नहीं हो रही है तो यहां पर हम लोग minimum SIP 5000 अरे यहां पर हम लोग अब यह ऐसे होगी भी नहीं हां set होगी ठीक है 5000 रुपाई की हम लोगने minimum SIP set कर दी तो आपको देखो सकते हो उसी की category की इसाब से कापी सारी scheme आ जाएंगी जो आप लोग को high interest pay कर रहे हैं अब देखो मैंने यहां पर option select कर लिए पांस साल से जादा गई जो मैं एक average देखना चाहितों कि पांस साल में हम लोग को कितना rate of interest देखने को मिला है तो आप यहां पर देखो एक scheme चल लगी है जो कापी जादे जैसे SBI banking financial service fund है ठीक है तो यह आप लोग को 12% तक का interest देती है अगर FD में डालोगों वह 5-6-7% का आप लोग को आसानी से return दे देंगी लेकिन अब mutual fund में डाल लें तो थोड़ा जादा fund इसमें हम डाल देंगे 12% का interest देखनों को मिलेगा अब इसमें हम लोग एक भी कोई भी scheme हमने चुन कर ली जिसमें हमको ज्यादा इंटर्स देखने को मिलना है तो देखो डिफेनेटली बारत है यार वहाँ पर काफी बड़े-बड़े इंवेस्टर बैठे होते हैं वह काफी अच्छी-ची कंपनी के स्टॉक पिन करते हैं ऐसा नहीं होता कि हम लोग विल्कुल उनको टोपा समझ लें बहुत अच्छे- जा रही है तो हमने यहां पर तरीका लगा है तो जो लोग छोटे लोग है वो लोग अपना इमाउंट बदाल दीजेगा कि भाई इसके उपर कैल्कुलेशन बताईए कैसे हम लोग इसको कम कर सकते हो वह आप बताईए कि हम लोग इसको पर डेडिकेट वीडियो बना 12 जार की सकते हमें 50 मतरτι 20 सालों के लिए ना लेकर के पंदासालों के लियो लिए अब 5 हजार के हमने ऐसाइपी जबसे मेरी किस्ट जार्य यह लोन की किस्त जारी, उसी समय से मेरे SIP की किस्त जाएगी, अब हमने 5,000 का यूज करके, 13% का इंटरस लिया, minimum interest ठीक है, अब हमने 20 सालों के लिए, time period हमने 20 साले, अगर मैं 15 सालों के लिए रखता हूँ, तो मुझे कितना गाटा देखने को मिला है, तो हम 20 सालों के लिए क कितना interest देखने को मिला है, 13% का, time period हमने 15 साल का पहले select करा, तो अगर हम 9,00,000 रुपए invest करते हैं, 9,00,000 रुपए invest करते हैं, तो हम लोग को return कितना देखने को मिला है, 18,00,000 का, दुगना का return देखने को मिला है, 9,00, 18,00, ठीक है, अब हमने total value कितनी मिलेगी, 27,00,000 रुप invest कर रहे हैं, हम लोग को return कितने मिल ले है, 45,00,27,596 रुपए, 45,00,000 रुपए, इतना हम लोग को return मिल ला है, आप यहां पर यह देखिए, कि हम लोग की मंथली किस्त कितनी जा रही थी, 25,000 रुपए, अब हमने 5,000 रुपए कि किस्त बनाई हम लोग कि किस्त होगे, 31,000 र 15 सालों के लिए हमने यह, 20 सालों के लिए हमने अपनी SIP करवा दी, अब हमको यहां पर total ब्याज कितना देना पड़ा, 20,00,000 रुपए, अब हमने invest कितना किया है, यहां पर SIP कलकुलेटर पर चलते हैं, 12,00,000, हमने 12,00,000 रुपए 20 सालों में दी है, ठीक है, अब हमको total ब् 20 साल के लिए 5,000 के SIP करवाते हैं, तो आपको 45,00,000,000, मतलब कि 32,00,000 से दुगना पैसा, मतलब 5,00, और यहां पर आपके 7,05, कितना हो गया, 7,05 हो गया, 12,00,000 रुपए का आपको यहां पर benefit मिला है, पूरे 20 सालों में, आपको ब्याज कितना लगा, 0 रुपए, यह होती ह किस्त चालू होगी, उसी जाहिम से आपने SIP कोई भी चालू करवा दी, हाई इंटर्न वाली, और देखो, कोई भी SIP चालू करवा, आपको minimum से minimum आपको 12 परसंट का interest, तो देगी देगी, अगर 6-7 परसंट का interest देना है, तो आप सीधे FDS मिलना डाल दो, अब यहीं पर अग आप लोग देख सकते हो, 7-12 लाग तक का आप लोग को यहाँ पर फाइदा देखने हो मिलना है, यह होती power of compounding, यह होता है, आप लोग एक समय का अच्छे तरीके से उपयोग कर सकें, यह मैंने आप लोग को बता है, आप लोग यहाँ यहाँ पर यह ना कहिने लगी, का भय आपको देखने हो मिलना है, कोई भी मुझे एक इसकी मच्छी लगी, वो मैंने उठा कर आपको बता दिया कि यह लगने वाली, लेकिन यह जो मैंने आज वीडियो बनाई है, काफी ज़्यादा आप लोग के लिए अच्छी हो सकती है, 2023 में अगर आप लोग लेने जा रहे ह तो आप लोग description में लिंक पढ़िए हैं, वहाँ से जाकर कि अपना civil score और credit score चेक करवाईए, फिर मुझे बताईए कि अपना rate of interest जा लिएगा, फिर अपना जो भी आप लोग को देला के अब गार, तो को personal loan, अगर आप eligibility से calculator से अपनी loan, अपने salary के बियाप पर अपना loan चेक करना चाहते हैं, तो उस पर भी आपको interest rate की जरूरत पड़ेगी, तो आपको सही interest rate तभी पता चलेगा, जब आपको civil score पता होगा, तो civil score चेक करनी की link आपको description में मिलेगी, और फिर मैं EMI calculator की link आपको description में देही दूँगा, ठीक है, तो आपको कहीं इधर उधर नहीं जान कोई भी questions हो, पुरा details से मुझसे बाते कर सकते हैं, तो जैसे इन भायों ने मुझसे details से बाते करी, और इनोंने मुझसे question किया, तो मैंने उनको एक अच्छा तरीके से मैं उनको review दिया, क्योंकि उनको बातों से नहीं समझ में आ रहा था, इस वज़े मैंने उनको उपर dedicated video ना दी, तो आयोब आपको video पसंद है, video पसंद है, तो प्रियरी सार वीडियो को लाइक करो, चैनल को subscribe करो, मिलते हैं किसे और धमाकेदार वीडियो को साथ, ततक लिए goodbye, जै हिंद, जै बारत